देश के पूर्व सॉलिसिटर जनरल हरीश साल्वे समेत 600 से ज्यादा वरिष्ठ वकीलों ने chief justice of India DY Chandrachud को चिट्ठी लिखी है। इसमें कहा गया है कि न्यायपालिका खतरे में है और इसे राजनीतिक और व्यावसायिक दबाव से बचाना होगा। वकीलों ने इस पत्र में लिखा है कि न्यायिक अखंडता को कमजोर करने की कोशिश लगातार की जा रही है। हम वो लोग हैं जो कानून को कायम रखने के लिए काम करते हैं। हमारा ये मानना है कि हमें अदालतों के लिए खड़ा होना होगा। अब साथ आने और आवाज उठाने का वक्त है, उनके खिलाफ बोलने का वक्त है जो छिपकर वार कर रहे हैं। हमें निश्चित करना होगा कि अदालतें लोकतंत्र का स्तंभ बनी रहे। इन सोचे समझे हमलों का उन पर कोई किसी तरह का असर ना पड़े। बता दें कि 26 मार्च को लिखी गई इस चिट्ठी में Rajasthan high court lawyer association के अध्यक्ष आनंद पुरोहित ने भी अपने हस्ताक्षर किए हैं। अध्यक्ष आनंद पुरोहित ने बताया कि चिट्ठी लिखने वाले 600 से ज्यादा वकीलों में हरीश साल्वे के अलावा बार काउंसिल ऑफ इंडिया के अध्यक्ष मनन मिश्रा, आदिश अग्रवाल, चेतन मित्तल, पिंकी आनंद, हितेश जैन, उज्ज्वला पवार, उदय होला और स्वरूपा चतुर्वेदी भी शामिल है। उन्होंने कहा कि वकीलों ने ये लिखा है कि रिस्पेक्टेड सर, हम सभी आपके साथ अपनी बड़ी चिंता साझा कर रहे हैं। एक विशेष समूह न्यायपालिका पर दबाव डालने की कोशिश कर रहा है। यह ग्रुप न्यायिक व्यवस्था को प्रभावित कर रहा है और अपने घिसे पिटे राजनीतिक एजेंडे के तहत उथले आरोप लगाकर अदालतों को बदनाम करने की कोशिश कर रहा है। उनकी इन हरकतों से न्यायपालिका की पहचान बताने वाला सौहार्द और विश्वास का वातावरण खराब हो रहा है। राजनीतिक मामलों में दबाव के हथकंडे आम बात है, खास तौर से उन केसेस में जिनमें कोई राजनेता भ्रष्टाचार के आरोप में घिरा है। यह हथकंडे हमारी अदालतों को नुकसान पहुंचा रहे हैं और लोकतांत्रिक ढांचे के लिए बड़ा खतरा है।
हिंदुस्तान के मुख्य न्यायाधिपति को करीब 600 वकील सीनियर एडवोकेट्स ने ज्ञापन दिया है कि जुडिशरी पे पॉलिटिकली कुछ ऐसे दबाव आ रहे हैं जिनसे फैसलों में कोई असर पड़े। तो मैंने उस एक्सटेंट तक सहमति जताते हुए सिग्नेचर किए हैं कि काफी अरसे से यानी 10-12 साल से जुडिशरी पे लगातार वाद हो रहे हैं, उन पे दबाव डाला जा रहा है, जिसमें न्याय होने में थोड़ी असमर्थता और देरी हो रही है।
और जहां तक अधिवक्ताओं का डिबेट में रात को आना और दिन में वकालत करना, उससे मैं बिल्कुल ही सहमत नहीं हूँ, क्योंकि एक वकील जो है उसका काम है 24 घंटे वो वकील ही रहता है, उसको केवल कोर्ट के अंदर ही रहना चाहिए और कोर्ट के बाहर जो भी डिबेट, जो भी टीवी चैनल या कोई भी अखबार जो भी कराते हैं, उसमें वो आके जुडिशरी फैसलों पे अपना कटाक्ष करते हैं। फैसले आने के बाद में या फैसला कोई आने वाला हो उससे पहले ही अपने व्यू रख के इनडायरेक्टली ये जो प्रेशराइज प्रैक्टिस है, इससे मैं बिल्कुल ही असहमत हूँ।
वकीलों द्वारा सीजेआई को लिखी गई इस चिट्ठी पर आपका क्या कुछ ख्याल है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। फिलहाल के लिए इतना ही, नमस्कार।